सब्सक्राइब कीज़े Green Knowledge चैनल को और पाइए लेटस वीडियो आपकी स्क्रीन पे नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे माचिस के बारे में और जानेंगे कैसे कई लोग उसे किसी भी सर्फेस में रगड़ते हैं और उसे जला देते हैं जब हम माचिस को जलाते हैं तो बहुत कुछ होता है उस छोटे से समय में माचिस दरसल दो प्रकार की होती हैं एक आम माचिस जिसे हम सेफटी मैच भी कहते हैं और दूसरी स्ट्राइक एनिवेर मैच यानि की जिसे हम किसी भी सर्फेस पर लगड़े और से आग लग जाए एक आम माचिस को देखें तो उसमें हमें एक माचिस की तीली और उसकी डबी में striker pad मिलता है इस माचिस की तीली की bead में antimony trisulfide और potassium chloride होते हैं और दूसरी तरफ उसकी डबी में striker pad दिया होता है जिसमें powdered glass friction को बढ़ाने के लिए और red phosphorus उस तीली को ignite करने के लिए होता है safety match जिसे हम आम घरों में use करते हैं उसमें आग तब लगती है जब हम उसकी माचिस को specially prepared striking pad पे रगड़ते हैं जो की उसमें box में दिया होता है और दूसरी तरफ strike anywhere माचिस में ऐसा क्या खास होता है इसमें सिरफ हम जो striking pad पे red phosphorus होता है उसे वहाँ से निकाल कर उसकी जगा फोस्फोरस सिस्क्वी सिलफाइड हम माचिस की तीली की बीड में ही लगा देते हैं यानि strike anywhere माचिस की तीली में तीन components होते हैं potassium chlorate, antimony dry sulfide और phosphorus सिस्क्वी सिलफाइड strike anywhere मैच वो माचिस है जिसकी तीली को हम अगर किसी भी surface पे रगणें चाहे वो plastic हो, metal हो, जमीन हो, rough surface हो तो उसमें आग लग जाती है अगर मैं इसे और आसान तरीके से समझाओं तो red phosphorus ही माचिस को जलने में मदद करता है जो आम माचिस होती है, उसमें हम माचिस की तीली को अगर striking pad पे रगणेंगे जिसमें red phosphorus होता है, तब ही उसमें आग लगेगी और दूसरी तरफ, strike anywhere माचिस में हमारी माचिस की तीली के ऊपर ही red phosphorus लगा होता है यानि हम सिर्फ उसको किसी भी surface पे रगण कर heat produce करेंगे और उसमें आग लग जाईगी इसके flow diagram से हमें और अच्छे से clear होगा कि ये process आखिर होता कैसे है सबसे पहले हम जब माचिस की तीली को striking pad पे रगण कर heat produce करते हैं उस समय red phosphorus white phosphorus में convert हो जाता है white phosphorus का ignition temperature बहुत कम होता है यानि उसमें जल्दी आग लग जाती है इसलिए वो potassium chloride को साथ लेकर heat produce करता है और potassium chloride से oxygen release हो जाते हैं ये oxygen और ये heat मिलकर anti-monitri-sulfide को ignite करती है और जिससे हमारी माचिस आखिरकार जल जाती है यानि red phosphorus friction की गर्मी के कारण white phosphorus में convert हो जाता है और white phosphorus potassium chloride को लेकर heat produce करता है और oxygen release हो जाते हैं potassium chloride से ये heat और oxygen मिलकर anti-monitri-sulfide को ignite करते हैं और आखिरकार हमारी माचिस जल जाती है तो इतना खुश हो जाता है उस छोटे से समय में आपके मन में आ रहा होगा कि कहां से खरीदें ये strike anywhere माचिस देखे ये जो माचिस होती है काफी dangerous होती है क्योंकि किसी भी surface पे रगड़ने के कारण इसमें आग लग जाती है और इसे market में कम ही बेचा जाता है लेकिन आप इसे घर बैठे भी बना सकते हो आपको सिरफ माचिस की डबी का बाहर का powder निकाल देना है उसे कठा करके उसमें तो चार बुने पानी की मिलानी है फिर माचिस की तेली को लाकर उसकी बीड पर उसे थोड़ा सा ये मसाला लगा देना है जब वो सूख जाएगा तब आप उसे किसी भी सर्फिस पर रगड़ोगे तो उसमें आग लग जाएगी आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक और शेर ज़रूर करना और आज के लिए वीडियो को लाएगा तो एलिए में वाएगा है